किन राशि वाले लोगों को इस पाठ का करना सर्वोत्तम माना जाता है, यह भी आपको बता देते हैं। सबसे पहले आपको बताता हूं कि मेष राशि के जो लोग हैं उनको शिक्षा में यदि प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि मेष राशि से पंचम भाव का स्वामी सूर्य, तो मेष राशि वाले लोगों को शिक्षा में आई हुई दिक्कतों को खत्म करने के लिए आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ जरूर करना चाहिए। उनके स्वास्थ्य के लिए हर तरीके से यह उत्तम साबित होगा। और सिंह राशि वालों के लिए स्वास्थ्य के लिए, क्योंकि सिंह राशि में सिंह लगन के अंदर सूर्य लग्नेश हो जाता है, तो सिंह राशि वालों के लिए हर तरीके से आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना अपने आप में रामबाण साबित होता है। क्योंकि ये रामबाण इसलिए हो गया, अगस्त्य मुनि ने सर्वप्रथम इस पाठ को प्रभु श्री राम को ही बताया था। तो सिंह राशि वालों की हेल्थ की जितनी भी प्रॉब्लम है, आदित्य हृदय स्तोत्र के पाठ के बाद सारी खत्म हो जाएंगी। धनु राशि वालों के लिए भाग्य के अंदर कमी हो, बृहस्पति शुभ प्रभाव ना दे और सूर्य कहीं ना कहीं पीड़ित हो जाए, तो धनु राशि वालों के भाग्य को चमकाने के लिए धनु राशि वालों को, धनु लगन वालों को इस पाठ को जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से उनका भाग्य चमक जाता है। और एक चीज बताता हूं कि वृषभ राशि वाले जितने जो लोग हैं, संपत्ति के लिए, क्योंकि लग्न से चतुर्थ भाव का स्वामी सूर्य हर तरीके से आपको अथाह संपत्ति देता है। संपत्ति का कोई वाद विवाद है तो भी आप करिए, संपत्ति आपकी कहीं फंस गई है, किसी ने हड़प ली है, तो आप आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करिए। कन्या राशि वालों की नौकरी दिलवाता है और मकर राशि वालों की आयु पर आए हुए संकट को तत्क्षण में दूर कर देता है आदित्य हृदय स्तोत्र। आदित्य हृदय स्तोत्र के अंदर 31 जो हैं श्लोक हैं और जब आप इनका पाठ करते हैं ना, अपने शरीर के अंदर एक नई ऊर्जा का आपको आभास होने लगता है। इसका पाठ जब किया जाता है तो हमेशा ढीले कपड़े पहनकर, यानी चुस्त कपड़े बिल्कुल ना पहनिएगा, ढीले कपड़े पहनकर, हल्के गुलाबी, हल्के पीले, हल्के सफेद रंग के कपड़े पहनकर, काले नीले कपड़े पहनकर कभी भी आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ नहीं करना चाहिए। इसका विपरीत प्रभाव आपके ऊपर आएगा। अब मिथुन, तुला और कुंभ राशि वालों को यदि वैवाहिक जीवन में परेशानी आ गई और स्वास्थ्य का भी इनको काफी जो है दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, तो अपने स्वास्थ्य को ठीक करने के लिए, अपने वैवाहिक जीवन में सुधार के लिए आपको आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना चाहिए।
अब आपको बताते हैं कि इस स्तोत्र के पाठ करने से जिंदगी के अंदर किस तरीके से चमत्कार होते वो भी बताएंगे। लेकिन कर्क राशि, वृश्चिक राशि, मीन राशि वालों को उच्च पद यदि चाहिए, यानी वो प्रमोशन चाहते हैं, नौकरी में दिक्कतें आ रही हैं, तो इन लोगों को कर्क राशि से दूसरे भाव का स्वामी सूर्य और वृश्चिक और मीन राशि के लिए भी शुभ भावों का स्वामी सूर्य इनको उच्च पद जरूर दिलाता है। आप ये मत सोचिएगा कि हमने दो चार दिन पाठ कर लिया और हमें उच्च पद मिल जाए। भैया, आपकी kundli के अंदर सूर्य की स्थिति जैसी होगी उसी के अनुरूप आपको रिजल्ट मिलेगा। अब मानिए सूर्य आपका छठे भाव में राहु केतु से पीड़ित है, तो इस सूर्य को बल देने के लिए आपको कम से कम 108 दिन लगातार आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ लगातार करना चाहिए। पूरे पाठ काल के दौरान आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना है, आपको मांसाहार से परहेज करना है, यानी कि तामसिक चीजों से अपने आप को बिल्कुल दूर रखिएगा। जिनकी kundli में सूर्य दूसरे भाव में हो, तीसरे, चौथे या फिर छठे भाव में हो, सातवें, आठवें या फिर बारहवें भाव में हो, उनको भी आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ शत प्रतिशत, हंड्रेड परसेंट शुभ फल देता है।